आधार काट नकेवल पहचान पत्री के रूप में बेहत जरूरी है बलकि ये बिछलु को अपनों से मिलाने के काम भी आता है एक ऐसा ही माम लंब अधे प्रिदेश के जबलपुर से सामने आया है यहां पांस साल पहले भटक कर आया एक बच्चा आधार काट की मदद से अपन माने पहुंचे दरसल अनस महराष्ट के जलगाओं कर रहने वाला है वो जब दो साल का था तब उसके माता पिता की मौत हो गई थी इसके बाद वह अपने जीजा शेर खान के साथ रहने लगा अनस को अपना बेटा वह मानती थे अनस भी उन्हें पापा कह कर बलाता था शे शेर खान ने आगे बताया कि अनस की खोज में वह बीते पास सालों से भटक रहे हैं और आधा भारत घुम चुके हैं लेकिन उसका कहीं कुछ पता नहीं चल पाया था उन्होंने कहा शायद आल्ला ने हमारे बच्चे को हमसे मिलाने का समय तैकर रखा था तब ही रमजान मह पायन ने उसे दिव्यांग बालगिरह की देखने में भिजवा दिया था यहां उसे नया नाम दिया गया लालू बालगिरह में उसके जैसे ही दूसरे बच्चे भी रह रहे हैं इसकूल में भरती करने के लिए बालगिरह की लोग उसे आधार कार्ट बनवाने के लिए लेक किया मासुम को उसके परिवार से मिलाने में सही उगमागा जिसके बाद लालू को बुला कर उसके हातों की उगलियों के निशान लिये गए वहां से उसका 2015 में बना आधार काड मिला उस आधार काड से जुड़ा एक टंबर भी था वो नंबर शेर खान का था उन्होंने मासु पापा कहते हुए उनके गले से जालिप्टा रुंधे गले से शेर खान ने बताए कि उसका असली नाम अनस है उन्होंने लालू की कस्ट्री लेने की जरूरी प्रिकरिया पूरी की फिर मंगलवार को वह उसे लिकर महराष्ट के जलगाउं उरवान होगे लालू भी परिज सित बाल ग्रह में लालू को लाया गया था तो वह काफी बिमार था शारिरिक रूप से भी कमजोर हो गया था उस समय वह काफी डरा हुआ था उसे अपना नाम तक नहीं बता था तब हमने उसे लालू नाम दिया था यही अब उसकी पहचान बन गई थी आधार बनवाने लिए दूसरी बात यह कि इसको घाओ इतने थे पैर में और इतना डरा सहना हुआ था तो यह किसी से बात करने बढ़ा डर लगता है हमारे दोस्ते इसको कुछ थंदा याने कुछ लाने लेके गये थे और हमारे घर के बाजू में जो रेलवे स्टेशन है तो जो रेलवे स् जोट्छ आर्डे लेके लाने लेगे लाओ स्टेशन है